हेलो बच्चों, आपका स्वागत है आपके इस YouTube channel RN Institute Allahabad में। बच्चों आज देखिए हम फिर से एक बार बात करने वाले हैं carbon and its compound chapter जो हमारा चल रहा है अभी, जो अभी इसमें कंटिन्यू है, उसमें आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है chemical properties of carbon compound. क्या नाम है? Chemical properties of carbon compound. ये आज हमारी एक टॉपिक, बेहतरीन टॉपिक है। अगर आप इसे अच्छे से समझते हैं तो इससे एक आध एक दो तीन नंबर के क्वेश्चन लगभग इससे पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ देखिए कंबशन, पहले अगर इसकी प्रॉपर्टी देखें तो इसके चार रिएक्शन होते हैं। पहला जो रिएक्शन है combustion reaction है, दूसरा है ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, तीसरा है substitution reaction है और चौथा है addition reaction. ठीक, ये चार रिएक्शन है, चार रिएक्शन ये chemical properties of carbon compound कहलाते हैं। ठीक, तो हम बारी बारी से चारों रिएक्शन पर बात करेंगे। सिर्फ आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आप जब भी हम ये चीजें बात करें, इन टॉपिक पे, इन रिएक्शन पर बात करें, आप अच्छे से वीडियो को देखिए और आपको कंफर्म ही समझ में आएगा। ठीक, तो हम चलते हैं बारी बारी से एक एक रिएक्शन पर बात करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ ले लेते हैं combustion reaction. अब देखिए combustion reaction होता क्या है, बात वो हम आ, सबसे पहले आती है combustion reaction क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए the process of burning, okay, the process of burning carbon compound, ठीक, the process of burning carbon compound in the presence of air, okay, the process of burning of carbon compound in the presence of air to form carbon dioxide, water and heat and light. Okay, देखिए वो प्रोसेस होता है combustion reaction, वो प्रोसेस होता है जिसमें आप कार्बन हाइड्रोकार्बन को आप बर्न करेंगे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। ठीक, जब आप बर्न करेंगे उसे तो आपको कुछ चीजें मिलेंगी, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी, हीट मिलेगी, लाइट मिलेगी और पानी मिलेगा। तो देखिए अभी हम combustion reaction के बारे में थोड़ा डिटेल से बात कर लेते हैं। तो हम देखिए और सब यहाँ पे जो तीन रिएक्शन बची हुई हैं इन्हें हम रब कर देते हैं और सिर्फ कंबशन पर बात करते हैं। ठीक, तो यहाँ देखिए ये जो है, यहाँ कंबशन का मतलब ही बर्निंग होता है। क्या होता है? बर्निंग होता है। कंबशन का एक दूसरा नाम भी आप कह सकते हैं बर्निंग। ठीक, कंबशन का मतलब ही बर्निंग होता है। तो यहाँ देखिए ये हुआ कि यहाँ पे अगर आप कोई हाइड्रोकार्बन ले लेते हैं, क्या अभी मैंने आपको बताया डेफिनेशन इसकी क्या बताई, वो अगर एक रिएक्शन से देखा जाए तो क्या होगा कि आप अगर कोई एक हाइड्रोकार्बन ले लेते हैं और उसे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं, जलाते हैं, तो क्या क्या चीजें फॉर्म होगी, इसी पे आज हम बात करने वाले हैं। combustion reaction यही होता है। तो चलिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए सैचुरेटेड, अब अभी अगर सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की बात करें हम तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन अच्छे से जलेगा। देखिए हमारा जो एलपीजी होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो हमारे घरों में गैस आता है, अगर उसकी बात करें तो उसमें मीथेन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? मीथेन पाया जाता है। और जब भी आप मीथेन को जलाते हैं, जब भी आप गैस को जलाते हैं, तो नीचे देखिए जो बर्नर होता है उसके नीचे कुछ ना कुछ वो छेद नुमा होता है, वहां से ऑक्सीजन वहां से उसे मिल जाता है और वो बखूबी बहुत अच्छे से जलता है। इसलिए देखिए वो ब्लू फ्लेम देता है। कौन सा फ्लेम देता है? ब्लू फ्लेम, ब्लू फ्लेम देता है। अगर कोई भी चीज़ आपको ब्लू फ्लेम में नज़र आती है तो आप समझ जाइए यहाँ पे जो एक तरीके से ईंधन कह सकते हैं, जो भी कंपाउंड है वो अच्छे से जल रहा है, ठीक। और कभी-कभी देखिए, कभी-कभी हमारा, कभी-कभी आप जब गांव की अगर बात करें तो यहाँ पे एक शब्द यूज किया जाता है जिसका नाम चूल्हा होता है। जो डंक, जो काउ डंक होता है, उस पे अगर कभी खाना बनाया जाता है तो वहाँ देखिए कंप्लीटली बर्न नहीं हो पाता है, इसीलिए देखिए वहाँ अक्सर आपको येलो फ्लेम दिखा होगा। जब भी आप किसी लकड़ी को जलाएंगे या काउ डंक जो एक तरीके से हिंदी भाषा में प्रयोग किया जाता है जिसे कहते हैं गोबर कहा जाता है, उसको जब सुखा के उसका प्रयोग किया जाता है तो वहां पे देखिए जब भी इसका प्रयोग किया जाता है लकड़ी के साथ, जब भी हम उस पर खाना पकाते हैं तो वो येलो फ्लेम देता है, ब्लू फ्लेम नहीं देता है। इसका एक ही सबसे बड़ा रीजन है कि वहां पे ये कंप्लीटली बर्न नहीं होता। वहां पर भी कार्बन होता है लेकिन वहां अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा, वहां पे अच्छे से बर्न नहीं होगा, ठीक। और यहाँ मीथेन जो होता है, मीथेन हमारा कंप्लीटली बर्न होता है और ब्लू फ्लेम देता है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है कि जब ब्लू फ्लेम देगा तो ये कंप्लीटली बर्न होगा और वही हमारा एलपीजी में हुआ मीथेन होता है। तो वही रिएक्शन हम लिखने जा रहे हैं। हम सैचुरेटेड की बात कर रहे हैं कि एलपीजी हमारा जलता कैसे है। जैसे अगर हम सी एच फोर ले लिए, ये मीथेन है, मीथेन यही जो है, ठीक, यही एलपीजी में पाया जाता है, ठीक, यही मीथेन एलपीजी में पाया जाता है। अगर इसे हम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करें और यहाँ पे हीट हम दे दें, ठीक, ऑक्सीजन यहाँ पे हमने दिया मीथेन के साथ, ये क्या है, ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, इसके साथ हमने हीट दिया ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, जब ये जलेगा तो यहाँ पे सिर्फ देखिए क्या क्या निकलेगा, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी, ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी, प्लस यहाँ पे एच टू ओ रिलीज होगा, प्लस यहाँ पे हीट रिलीज होगी, प्लस यहाँ पे लाइट रिलीज होगी। इतनी चीजें यहाँ पे निकलती है, ठीक। अब मुझे विश्वास है कि आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक। तो देखिए यही था, यही है हमारा कंबशन। और कंबशन की अगर बात करें हम तो हमेशा ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कंबशन अच्छे से होगा, बर्निंग अच्छे से होगी, और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में बर्निंग उतने अच्छे से नहीं होगी, ठीक। तो चलिए अब हम अगला रिएक्शन अपना देख लेते हैं, जिसका अगला रिएक्शन जो था ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ठीक।
चलिए देखिए अब हम बात कर लेते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन की। देखिए अगर ऑक्सीडेशन रिएक्शन की हम बात करें तो यहाँ पे देखिए एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन में आपको कहीं ना कहीं से ऑक्सीजन देना होगा, ठीक। ऑक्सीडेशन रिएक्शन में कहीं ना कहीं से ऑक्सीजन आपको मिलना चाहिए, तभी ऑक्सीडेशन रिएक्शन परफॉर्म होगा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा कि यहाँ पे आपको दो रिएजेंट यूज करेंगे। यहाँ पे जो आप Class 10th के इस carbon compound में अगर ऑक्सीडेशन की बात करें तो यहाँ पे देखिए ऑक्सीडेशन का मतलब यहाँ ये है कि जब भी आप कोई अल्कोहल अल्कोहल लेंगे, क्या लेंगे, अल्कोहल लेंगे, और जब आप उसका ऑक्सीडेशन करवाएंगे, ठीक, क्या करवाएंगे, ऑक्सीडेशन जब उसका करवाएंगे तो ये क्या किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, ये एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। जब भी आप कोई अल्कोहल लेंगे और उसका ऑक्सीडेशन करवाएंगे तो वो एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए हम एक एग्जाम्पल कोई ले लेते हैं और उसका, उस एग्जाम्पल से हम अच्छे से यहाँ पे देख लेते हैं कि कैसे कोई अल्कोहल जब हम ऑक्सीडेशन करवाते हैं किसी अल्कोहल का तो वो एसिड में कैसे कन्वर्ट हो जाता है और उसके लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत, क्या-क्या चीज़ों का ज़रूरत पड़ता है, हम वो चीज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक अगर हम कोई अल्कोहल ले लेते हैं, जैसे हम एथिल अल्कोहल ले लेते हैं, C two H five O H, क्या है, C two H five O H. अगर इसके नेम की बात करें तो ये होता है एथिल अल्कोहल। क्या होता है, एथिल अल्कोहल। अगर इसका आप आईयूपीएसी जानना चाहते हैं या कॉमन नेम इसका, तो इसके पहले आप वीडियो देखिए, वहां पे हमने आईयूपीएसी में ये सब अच्छे से चर्चा किया हुआ है कि कैसे इसका नाम एथिल अल्कोहल हुआ है। तो यहाँ पे देखिए अगर अल्कोहल की बात करें तो यहाँ पे हम सी टू एच फाइव ले लेते हैं, एथिल अल्कोहल ले लेते हैं और यहाँ पे हम ऑक्सीडेशन करवाएंगे। देखिए ऑक्सीडेशन के लिए यहाँ पे आपको दो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना होगा। वो कौन-कौन से हैं, वो हैं K M N O four, potassium permanganate. K M N O four आप याद रखिएगा, कहीं पर भी अगर आपको ऑक्सीडेशन करवाना है तो यहाँ पे आप के एम एन ओ फोर हमेशा लेंगे या K two C R two O seven लेंगे, ठीक। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं के एम एन ओ फोर और यहाँ पे K two C R two O seven, यहाँ पे K M N O four K two C R two O seven यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक। यहाँ पे दोनों चीजें हो गई और प्लस हीट हम लिख, यहाँ पे हीट का सिंबल दे देते हैं। ये देखिए सिंबल हीट का होता है, ये सिंबल किस चीज का होता है, हीट का होता है। यहाँ पे अगर इन दोनों की बात करें तो ये दोनों क्या हैं, ये दोनों यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं। क्या हैं, ऑक्सीडाइजिंग क्या है? एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये दोनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब ये है कि ये लोग इस जो अल्कोहल है इसे ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे और जब ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे तो यही अल्कोहल हमारा कन्वर्ट हो जाएगा। जब ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे और हीट की प्रेजेंस में यही हमारा अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा और यहां बन जाएगा C S three C double O H. अब देखिए ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है कि अगर कहीं पर ऑक्सीजन, कहीं पर ऑक्सीजन ऐड हो जाए और हाइड्रोजन कम हो जाए तो उसी को ऑक्सीडेशन कहते हैं। ठीक, अगर कहीं पर हाइड्रोजन कम हो जाता है और ऑक्सीजन ज्यादा हो जाता है तो उसी को हम ऑक्सीडेशन कहेंगे। यहां पे अगर आप चेक करिए तो यहां पे ऑक्सीजन सिर्फ एक था। कितना ऑक्सीजन था? सिर्फ एक ऑक्सीजन था। और यहां पे देखिए ऑक्सीजन दो दो हो चुके हैं। कितने ऑक्सीजन हो चुके हैं? यहां पे ऑक्सीजन दो दो हो चुके हैं और यहां पे हाइड्रोजन, यहां पे पांच था, यहां पे हाइड्रोजन चार बचे हुए हैं। ठीक, removal of hydrogen and addition of oxygen is called oxidation reaction. ठीक, तो ये थी, अ, आज की ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ठीक, अब यहां पे देखिए यही थी अच्छे से ऑक्सीजन, और इसका नाम, अगर इसके नाम की हम बात करें तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इथेनोइक एसिड। क्या नाम होगा? इथेनोइक एसिड। क्या नाम होगा? एक मिनट इसे अच्छे से मिटा देते हैं हम। इथो, इथेनोइक, इथेनोइक एसिड। ठीक, और अगर इसके कॉमन नेम की बात करें तो इसका कॉमन नेम होगा एसिटिक एसिड। अभी इसके पहले वाली वीडियो में हमने बताया था कि ये कहाँ पाई जाती है, यही हमारे सिरके में पाई जाती है। जो यहाँ पे मम्मी लोग जो हैं, माताएं हैं, जो बहनें हैं, जब पिकल्स बनाती हैं, अचार कोई बनाती हैं, तो वहाँ पे इसी एसिड का प्रयोग करती हैं। ये एसिड गन्ने को जब हम रख देते हैं काफ़ी दिन तक तो यही एसिड फॉर्म हो जाता है, उसी का नाम है इथेनोइक एसिड। इसी को हम गाँव की भाषा में कहें तो मतलब सब लोग जानते हैं, गाँव की भाषा में नहीं, इसी को हम सिरका कहते हैं। क्या कहते हैं? सिरका कहते हैं। तो ये थी देखिए ऑक्सीडेशन रिएक्शन। अब आगे हम आ, किसी और रिएक्शन की बात कर लेते हैं। चलिए दोस्तों देखिए अब हम substitution reaction की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए substitution reaction की अगर डिफिनेशन की बात करें हम तो यहाँ पे देखिए डिफिनेशन मैंने लिख दिया है जिससे टाइम हमारा वेस्ट ना हो। ठीक, यहाँ पे देखिए क्या है, the reaction in which one or more hydrogen atom of hydrocarbon Are replaces by some other atom like chlorine is called substitution reaction. ठीक, ये है, इसमें कह क्या रहा है, अगर हिंदी में हम बात करें तो ये कह रहा है कि यहाँ पे कोई रिएक्शन परफॉर्म हो, ठीक, कोई रिएक्शन हो जिसमें हाइड्रोकार्बन के हाइड्रोजन को रिप्लेस किया जाए किसी क्लोरीन जैसे एटम, एटम से, उसी को substitution reaction कहा जाता है। तो यहाँ पे हम चलते हैं एक एग्जाम्पल लेके यहाँ पे देख लेते हैं कि substitution reaction कैसे परफॉर्म होता है। तो हम देखिए एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे पिछली बार, अभी पिछले रिएक्शन में मैंने एग्जांपल ले लिया था मीथेन का, वैसे यहाँ पर भी मीथेन का एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे हमने कंबशन में मीथेन का एग्जांपल लिया हुआ था अभी, तो हम फिर से एक बार मीथेन का एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सी एच फोर है। अब यहाँ पे कह क्या रहा है, हम अगर डिफिनेशन के हिसाब से चलें तो ये कह क्या, कह क्या रहा है, the reaction in which hydrogen atom of hydrocarbon, ये हुआ हाइड्रोकार्बन, ठीक, हाइड्रोकार्बन का हाइड्रोजन रिप्लेस होगा किसी क्लोरीन जैसे एटम को लेके, तो हम यहाँ क्लोरीन से रिएक्शन करवाएंगे, इसे क्लोरीन से रिएक्शन करवाएंगे। और यहाँ पे ये इतना ज़्यादा, बहुत, बहुत ज़्यादा मतलब रिएक्टिव नहीं होता है, लेकिन अगर सनलाइट के प्रेजेंस में हम क्लोरीन से रिएक्शन करवाएं तो ये रिएक्टिव बन जाता है, ठीक। तो यहाँ पे अगर सनलाइट हम दे दें, सनलाइट यहाँ पे अगर हम सनलाइट दे दें यहाँ पे, तो ये रिएक्शन अच्छे से हो जाएगा। सनलाइट, ओके, सनलाइट यहाँ पे दे दें तो ये रिएक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा और यहाँ से एक क्लोरीन इसके पास जुड़ जाएगा, ये हो जाएगा C S three C L. और इसका अगर ना, इसके नाम की अगर हम बात करें तो इसका नाम होगा क्लोरोमीथेन। क्या होगा, क्लोरोमीथेन। क्या होगा, क्लोरोमीथेन होगा। यहां मीथेन था, यहां पे क्लोरोमीथेन बन गया। लेकिन देखिए अभी अगर क्लोरीन, अब क्लोरोमीथेन में फिर से अगर हम क्लोरीन को ऐड करें, addition reaction यही है कि क्लोरो, यहां पे कोई क्लोरीन जैसा एटम यहां के सारे हाइड्रोजन को रिमूव कर देगा, ठीक। तो यहां पे अगर हम को, यहां से अगर फिर हम हाइड्रोजन को हटाना चाहते हैं तो हम फिर से यहां पे क्लोरीन से रिएक्शन करवा देंगे और ये फिर से यहां से एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा और दो क्लोरीन यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगी और उसका नाम हो जाएगा डाइक्लोरोमीथेन। क्या नाम हो जाएगा, डाइक्लोरोमीथेन उसका नाम हो जाएगा। फिर देखिए हम चलिए यहाँ एक लिख ही देते हैं एक एग्जांपल। यहाँ पे जैसे C S three C L है और फिर से हमने क्लोरीन की प्रेजेंस में रिएक्शन करवा दिया और सनलाइट हमने दे दी, ठीक, सनलाइट के प्रेजेंस में, क्लोरीन की प्रेजेंस में हमने रिएक्शन करवा दिया और यहाँ पे क्या फॉर्म होगा, यहाँ पे सी एच टू हो जाएगा और एक सी एल तो था ही, एक Cl और यहाँ पे लग जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, इसका क्लोरोमीथेन नाम था, यहाँ दो क्लोरीन हो जाएगा तो इसका नाम हो जाएगा डाई क्लोरोमीथेन। क्या हो जाएगा? डाई क्लोरोमीथेन इसका नाम हो जाएगा। तो देखिए अगर हम ये बात करें तो इस तरीके से बहुत सारे रिएक्शन हम, अ, substitution reaction में हो सकते हैं, ठीक। तो ये था substitution reaction. अब हम आगे बात करते हैं एक जो हमारा रिएक्शन बचा हुआ है। चलिए अब हम देखिए बात कर लेते हैं addition reaction की। अब देखिए यही हमारा लास्ट रिएक्शन बचा हुआ है, यहाँ chemical properties of carbon compound में लास्ट रिएक्शन बचा हुआ है addition reaction, ठीक। अगर addition reaction की बात करें तो ये हमेशा अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में होता है। किसमें होता है? अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ये addition reaction होता है और इसमें हम हाइड्रोजन को ऐड करते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में, ठीक, और उसे हम बनाते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक। ये इंडस्ट्रियल के लिए जो इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, जैसे वहाँ पे आ, कोई ऑयल है, ऑयल को जब ऑयल हमारा सैचुरेटेड होता है, अनसैचुरेटेड होता है, जो हमारे लिए फ़ायदेमंद है। ऑयल अगर अनसैचुरेटेड है तो वो हमारे लिए अच्छा होता है। जब हम उसका हाइड्रोजनेशन करवा देते हैं इंडस्ट्रीज़ में, जब उसका हाइड्रोजनेशन करवा दिया जाता है तो वो सैचुरेटेड बन जाता है और वो हमारे लिए बहुत अच्छा नहीं होता। उसमें फै-, फैटी एसिड आ जाती हैं और उसमें फैट ज़्यादा हो जाता है, उसी से लोगों, लोगों को हार्ट प्रॉब्लम होने लगती है। तो हमारा, हमें सबसे बेस्ट है कि हम सच अनसैचुरेटेड वो अनसैचुरेटेड ऑयल को इस्तेमाल करें। तो हम चलते हैं इसके प्रोसेस को देख लेते हैं जिसका नाम है हाइड्रोजनेशन। हाइड्रो, हाइड्रोजनेशन क्या है? हाइड्रोजनेशन की अगर बात करें हम तो addition of hydrogen in unsaturated hydrocarbon, देखिए यहां पे लिख देते हैं addition of hydrogen, hydrogen in unsaturated, unsaturated hydrocarbon, hydrocarbon, ठीक, addition of hydrogen in unsaturated hydrocarbon, okay, unsaturated hydrocarbon to obtain, obtain saturated hydrocarbon, saturated hydrocarbon is known as hydrogenation, known as hydrogenation, ठीक। ये है हाइड्रोजनेशन की डेफिनेशन। अगर एडिशन होता है हाइड्रोजन का किसी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में, और किस लिए किया जाता है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बनाने के लिए किया जाता है, तो इसी प्रोसेस को हाइड्रोजनेशन कहा जाता है, ठीक। अब यहाँ पे अगर देखिए, देखिए अभी हमने पहले बताया कि यहाँ पे अनसैचुरेटेड जो आता है इसमें हमारे मस्टर्ड ऑयल, जैसे हमारा जो सरसों का तेल होता है, ये सब आते हैं जो हमारे लिए अच्छे होते हैं। लेकिन इंडस्ट्रीज में क्या किया जाता है, इन्हीं जो, अ, मस्टर्ड ऑयल है इन्हीं सब का वेजिटेबल ऑयल में वेजिटेबल घी बना दिया जाता है इन्हीं सबका। उस प्रोसेस का नाम है हाइड्रोजनेशन। वही प्रोसेस हम चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाया जाता है और क्या-क्या इसमें नुकसान है, क्या-क्या फायदे हैं, कौन से नुकसान करते हैं, कौन से हमें फायदे, फायदा पहुंचाते हैं। तो चलिए ये हम रब कर देते हैं और इसका अब हम एक एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं कि कैसे हाइड्रोजनेशन प्रोसेस परफॉर्म किया जाता है, ठीक। तो हम चलिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे हमने एक वेजिटेबल ऑयल का एग्जाम्पल ले लिया है। जो वेजिटेबल ऑयल होगा वो अनसैचुरेटेड होगा, तो यहां पे सी एच थ्री, यहां पे C H two double bond C H two होगा, और यहां पे, यहां पे रुक जाइए, यहां पे ये कर दीजिए और ये, ठीक। तो यहां पे हो जाएगा एक आर हो जाएगा और यहां पे एक आर हो जाएगा, ठीक। यहां पे देख लेते हैं वैलेंसी कंप्लीट है कि नहीं। यहां पे दो एक तीन एक चार, दो एक तीन एक चार, यहाँ पे देखिए कंप्लीट बैलेंसी है, इसकी भी बैलेंसी कंप्लीट है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ये हमारा रिएक्शन है, ठीक। हम अगर इसे अच्छे से लिख दें तो यहाँ पे हम हाइड्रोजन यहाँ पे कर देते हैं और आर यहाँ पे कर देते हैं, ये हुआ, ठीक। अब अगर हम हाइड्रोजनेशन की बात करें तो हाइड्रोज-, हाइड्रोजनेशन में यहाँ पे आपको हाइड्रोजन यहाँ पे देना होगा, हाइड्रोजन की प्रेजेंस यहाँ पे आपको रखनी होगी। और किस चीज में यहाँ पे एक आपको, अ, यहाँ पे निकिल भी लेना होगा। क्या लेना होगा? निकिल। ये क्या करेगा? ये रिएक्शन को तेज कर देगा, रिएक्शन को परफॉर्म करने में मदद करेगा। और यहाँ पे निकिल कैटलिस्ट का काम करेगा, ठीक। और यहाँ पे आपको हीट देनी होगी। क्या देनी होगी? हीट देनी होगी। जब आप ये देखिए रिएक्शन परफॉर्म करवाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा कि ये जो डबल बॉन्ड है ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। जो ये डबल बॉन्ड है ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। यहां से हम ये भी हाइड्रोजन रिमूव करके आर लगा देते हैं। और देखिए अब आप समझ नहीं पा रहे होंगे कि आर का क्या मतलब है। यहाँ पे आर का यहाँ पे मतलब बस इतना ही है कि आर हम अगर लिख रहे हैं तो उसे आप समझिए मेथिल।
ठीक, उसे क्या समझिए कि वो भी एक हाइड्रोकार्बन ही है। ठीक, हाइड्रोकार्बन की एक लंबी चैन थी, आप यही समझ लीजिए। ठीक, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड्स को हम सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ किसकी प्रेजेंस में, हाइड्रोजन की प्रेजेंस में। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ carbon carbon सिंगल बॉन्ड हो जाएंगे। ठीक, सिंगल बॉन्ड हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हुए तो एक एक वैलेंसी इसकी खाली हुई और आर आर जो यहाँ थे ये दोनों आर तो यहीं रहेंगे। ठीक, ये यहाँ पे भी आर होगा, यहाँ पर भी आर होगा, यहाँ पर भी आर होगा, लेकिन यहाँ से जब एक वैलेंसी इसकी खाली हुई, एक वैलेंसी इसकी खाली हुई और यहाँ से आपने हाइड्रोजन को ऐड किया है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन लग जाएगा और यहाँ पे एक हाइड्रोजन लग जाएगा। यही हो जाएगा हमारा, यही इसी प्रोसेस को हम कहते हैं हाइड्रोजनेशन और यही होता है वेजिटेबल, वेजिटेबल घी इसी को कहते हैं। क्या कहते हैं? वेजिटेबल घी इसी को कहते हैं। और ये था वेजिटेबल ऑयल, वेजिटेबल ऑयल। ठीक, अब देखिए हम बात करते हैं कौन सा हमारे लिए अच्छा है और इंडस्ट्रीज में क्यों ऐसा किया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण बात है, अगर हमारे लिए वेजिटेबल घी नहीं अच्छा है तो इंडस्ट्रीज में क्यों बनाया जाता है, है कि नहीं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हाइड्रो हाइड्रोजनेशन प्रोसेस से वेजिटेबल ऑयल, जैसे जो हमारा मस्टर्ड ऑयल था उसे कन्वर्ट कर दिया गया वेजिटेबल घी में, जैसे डालडे में कन्वर्ट कर दिया गया। लेकिन ऐसा क्यों किया गया? ये हमारे लिए फायदेमंद होता है, ये हमारे लिए हानिकारक नहीं होता है, लेकिन ये हमारे लिए हानिकारक होता है। ठीक, लेकिन ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया, ध्यान से सुनिए, ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि इसे हम बहुत दिन तक प्रिजर्व नहीं कर सकते और इस चीज को हम ज़्यादा दिन तक प्रिजर्व कर सकते हैं वेजिटेबल घी को, इसीलिए ऐसा प्रोसेस किया जाता है और यही प्रोसेस है हाइड्रोजनेशन। ठीक, तो दोस्तों ये था हमारा एक शानदार लेक्चर। अगर आपको दोस्तों ये लेक्चर पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें जो कोचिंग नहीं अफोर्ड कर पाते, जो अच्छी अच्छी जगह नहीं पढ़ पाते, उन्हें शेयर करें, जिससे उन्हें भी एक सपोर्ट मिल सके हमारा, जिससे वो भी आगे बढ़ सकें और अपने देश का नाम रोशन कर सकें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। इसी के साथ अब हम अलविदा लेते हैं।